जी का ट्रीट मैंने देखा, उनका कहना है कि वो हादसे के अगले दिन गयते, मैं स्विकार करता हूँ उसके अगले दिन गयते, लेकिन घिनोना उतना ही था, कि वो एक फिल्म प्रोडूसर के साथ, क्योंकि उनके पिता जी एक चीफ पिनिसर है, जहां पर हाई सेक्यूरिटी एरिया, जो और किसको भी जाने को अलाउट नहीं था, हमारे भी मित्रत है वहाँ पर, हमें भी किसी को अलाउट नहीं था, लेकिन एक फिल्म प्रोडूसर को लेके जाना वहां पर उसके बीचे क्या मंच्छा थी वो तो 2013 में फिल्म बना के अमने देखी ली क्योंकि मुख्यमंत्री ने यह काम किया उसे लिए उनको रिजाइन करना पड़ा था तो इसमें रहे जरूर थे लेकिन वहां था फिल्म कोई बात नहीं तो जाने का और फिल्म प्रोडूसर को कौन लेके जाते हैं हम रातनी ते विपक्ष के नेताओं को नहीं जाने को था और सही बात थी ऐसे में कोई रातनीती करन नहीं होता है ऐसे में तो सिर्फ सरकार के सेक्यूरिटी पोर्चेज सैनिटाइस करती है क्योंकी वाइटल क्लूूज होते हैं ऐसे स्थान पे जा टेरिरिस्स था किये हैं फूट्प्रिंट्स होते हैं यहां प्रेटल क्लूज के उपर आगे कारवाही होती हैं लेकिन अगर फिल्म प्रोडूसर गुमने लग जाएं, तो ये क्लूस सब खराब हो सकते हैं, हैंड प्रिंट्स, फुट प्रिंट्स, जो सुराक जिसके ओपर आगे करवाई होनी थी, वो खराब हो सकते हैं, डैमेज हो सकते हैं, तो मैं समझता हूँ, ये भाषाज सिर्व अच्छी इस्तमाल करके, लॉट्स ओफ लव एन अफेक्शन दिखाके, कोई असलियत नहीं चुप जाती हैं, तो पब्लिक के दबाव में, उन्होंने रोल नहीं किया, लेकिन आकिर वहाँ जाने का है, तो क्या था, चीफ पिनिस्टर आकिर क्यों लेके गया उस प्रेडूसर को, ऐसे में तो सिर्फ सेक्यूरिटी फोर्सेज और फोरेंसिक एक्सपर्ट जाते हैं, और मैं समझता हूँ, ये पत्रकार बंदू सब समझते हैं, और देश की जनता तो भली बात ही समझती है, कि ऐसे वक्त पे शोक का वक्त होता है, फिल्म प्रेडूसर को लेके जाके और जो सेक्यूरिटी फोर्सेज का काम, और इंवेस्टिकेटिव एजेंसिस का काम खराब करने का समय नहीं होता है।